Hello friends, welcome to my new video. आज इस वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं जिनके पास भी एन एस टू हंड्रेड है और वो पिकअप से रिलेटेड जो इश्यू आ रही है उनके बाइक में, उससे बहुत ही ज़्यादा परेशान है, कोई solution नहीं मिल पा रहा है। कोई लोग क्लच प्लेट चेंज करवा रहे हैं, कोई स्पार्क प्लग चेंज करवा रहे हैं, कोई एयर फिल्टर चेंज करवा रहे हैं, लेकिन फिर भी उनकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है। तो अगर आप भी उसी कैटेगरी में आते हैं जो कि एन एस टू हंड्रेड के pickup problem की वजह से परेशान है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और देखने के पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलते रहे। चलिए देखते हैं। तो आज इस वीडियो हम डिस्कस करेंगे कि जिन जिन लोगों के पास में एन एस टू हंड्रेड है और वो पिकअप को लेकर के काफ़ी परेशान है। पिकअप का मतलब जैसे कुछ लोग बोलते हैं 95 के ऊपर नहीं जाती है। pickup problem का मतलब क्या, सबसे पहले ये समझो आप। ऐसा नहीं कि आप पिकअप का मतलब ये नहीं कि थोड़ा कम पिकअप हो गया, ये वाला नहीं। पिकअप का मतलब ऐसा हुआ कि अगर आपके पास एन एस टू हंड्रेड है तो वो 95 या 97 या 100 के ऊपर वो गाड़ी नहीं जा रही है। तो इसमें दो बातें हैं। पहली बात तो यह है किसी किसी को सिक्स गियर में प्रॉब्लम आती है। सिक्स गियर का मतलब जब भी आप गाड़ी को चलाते हो फिफ्थ गियर तक एकदम गाड़ी आपकी जो बाइक है 128, 120 तक जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन जैसे ही आप सिक्स गियर लगाते हो वैसे वो बाइक क्या होती है, बिल्कुल डाउन हो जाती है। ऐसा लगता है जैसे पीछे से कोई खींच रहा हो उसको। और कहीं पर भी चढ़ाई आई, आएगी अगर चढ़ाई पे तो आप एक्सीलेटर देते रहो, गाड़ी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो ऑटोमेटिक अगर आप 90 की स्पीड पे हैं तो वो धीरे धीरे स्पीड जो है स्लो होता जाएगा एक्सीलेटर देने के बाद भी। तो ये चीज़ें हो गई। और कुछ लोगों को प्रॉब्लम आती है सेकेंड और थर्ड गियर में। बोलते फर्स्ट गियर में बढ़िया चलती है, सेकेंड थर्ड गियर लगाते ही ऐसा लगता है कि जैसे कोई खींच रहा है, वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है। तो मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आते रहते हैं पिकअप से रिलेटेड प्रॉब्लम। ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं अलग अलग मैसेज है। तो ये चीज़ें आई हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं, अगर आपको भी है तो आप भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और आ, मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर दे दिया है तो आप उस पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। जो ही अगर कोई दिक्कत है तो हम आपका प्रॉब्लम सॉल्व कराएंगे। अब पहली बात, बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात। पहली बात जो है पिकअप का प्रॉब्लम आने का बड़ा रीज़न, ये जो रीज़न मैं बता रहा हूँ ज़रूरी नहीं है सबके साथ हो, लेकिन ज़्यादातर ये प्रॉब्लम इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। पहला, एक इंजन ऑयल है जिसका मैं नाम नहीं लूँगा, ये मैं स्क्रीन पे लिख देता हूँ, आप समझ जाइए। जितने लोगों ने ये इंजन ऑयल यूज करते हैं अपने एन एस टू हंड्रेड में, उसमें पिकअप का प्रॉब्लम आता ही आता है। और जैसे ही उसके पहले ठीक रहेगा गाड़ी, वो इंजन इंजन ऑयल यूज करने के बाद बोलते हैं कि तब से जा कर के हमारा जो है बाइक में प्रॉब्लम आना शुरू हुआ। वही मेरे साथ भी हुआ था, मैं एक जीता जागता सबूत हूँ। ये इंजन ऑयल मैंने यूज किया था, उसके पहले बढ़िया चल रहा था। इस इंजन ऑयल को यूज करने के बाद से भाई साहब बहुत परेशान हुआ मैं, बहुत ही ज़्यादा। उसके बाद तो एन एस टू हंड्रेड में दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, वो कौन सी है? कार्बोरेटर की प्रॉब्लम है। अगर आपके एन एस टू हंड्रेड में पिकअप की प्रॉब्लम है तो सबसे पहले आप, सबसे पहला काम स्पार्क प्लग, स्पार्क प्लग तो खराब नहीं होता। आपको दूसरा काम क्या करना है, क्लच प्लेट चेंज करने से पहले आप ना कार्बोरेटर चेक कराओ। कार्बोरेटर के अंदर डायफ्राम होता है रबर का, अगर वो फट जाता है तो उसकी वजह से भी पिकअप की प्रॉब्लम होती है। तो कुछ लोगों का ये प्रॉब्लम आया था कि डायफ्राम में थोड़ा सा होल हो गया, बिल्कुल बारीक सा, या डायफ्राम फट गया, या कार्बोरेटर ख़राब हो गया है, तो उसकी वजह से भी पिकअप का प्रॉब्लम आता है। ठीक है, तो आप इस पर भी ध्यान दीजिए, क्लच प्लेट मत चेंज करो। अगर आपकी गाड़ी सिक्सटी सेवेंटी तक जा रही है, सिक्सटी सेवेंटी तक अगर आपकी बाइक जा रही है तो आपका क्लच प्लेट में कोई भी दिक्कत नहीं है, फालतू का पैसा खर्चा मत करो। तो पहला काम स्पार्क प्लग चेंज कर लो या चेक कर लो, अगर ठीक है तो दूसरा काम करना है कार्बोरेटर। कार्बोरेटर आप दिखाइए, अगर वहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो बड़ी अच्छी बात है, अगर वहाँ पर भी दिक्कत है तो फिर आपको आगे चलना पड़ेगा। आगे कहाँ? इंजन का हेड खुलेगा आपका। तो ये देखिए मैंने आ, आ, अपने बाइक का फ़ोटो डाल दिया, इंजन का हेड खुला है, आप ध्यान से देख सकते हैं। तो इसका इंजन का हेड खुलेगा और फिर उसमें फिर वॉल्व ये सब जो भी होते हैं उसमें कुछ न कुछ दिक्कत आई होंगी, उसके बाद जा कर के आपका काम होगा, ये बात याद रखिए। तो इंजन का हेड खुलने के बाद उसमें जो भी प्रॉब्लम्स होंगी, वॉल्व की दिक्कत आती है, ज़्यादातर वॉल्व का प्रॉब्लम होता है, गैप वैप आ जाता है, इसके लिए दिक्कत होती है वो पिकअप में। तो यही तीन ऑप्शन है एन एस टू हंड्रेड में। पहला स्पार्क प्लग का तो ना के बराबर है, दो ही ज़्यादा हम मानते हैं, एक कार्बोरेटर है और एक आपका इंजन का हेड है। इन दोनों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैं तो बहुत परेशान था, मतलब इतना ज़्यादा परेशान था कि क्या बताऊं। हमने एक वीडियो बनाया भी है, आपने देखा होगा। तो मेरा जो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था, मतलब प्रॉब्लम जब शुरू हुआ था तो मेरी बाइक टेन थाउजेंड किलोमीटर चली थी। टेन थाउजेंड से लेकर के एटीन थाउजेंड तक, एट थाउजेंड किलोमीटर हमने वैसे ही चलाया, पिकअप प्रॉब्लम में ही चलाया। तो एटीन थाउजेंड के बाद मेरी pickup problem solve हो चुकी है, एटीन थाउजेंड से प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी थी और उसके बाद फिर फोर्टी टू थाउजेंड हो चुका है, फोर्टी टू थाउजेंड किलोमीटर हो चुका है। तकरीबन ट्वेंटी फोर थाउजेंड किलोमीटर अभी तक pickup problem solve होने के बाद से चला चुका हूँ, आज तक कोई दिक्कत नहीं है। और जो सच में कह रहा हूँ, N S two hundred bike बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी है। सिर्फ यही प्रॉब्लम है कि इसमें पिकअप का जो दिक्कत आता है। तो अगर आपकी pickup problem solve हो जाती है तो आप इसको कभी सेल नहीं करोगे, आपको बहुत मज़ा आएगा। और जैसे ही सेवन थाउजेंड आरपीएम के ऊपर जाते हो तो और अच्छा आपको पिकअप देखने को मिलता है।
तो अगर आपके बाइक में पिकअप की प्रॉब्लम आ रही है तो आप ज़्यादा घबराइए मत, ज़्यादा परेशान मत होइए। हाँ ये है सर्विस सेंटर वाले बहुत ही बेकार टाइप के हैं सारे के सारे लोग। अभी क्या बोलूँ उनको, कहीं कहीं बहुत अच्छे लोग हैं, कहीं कहीं एकदम बेकार लोग हैं। उनको अगर आप बाइक देंगे चलाने के लिए तो उनका एक ही जवाब होता है कि अरे इसमें तो कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है, ये तो गाड़ी तो बहुत बढ़िया चल रही है। ऐसे बोल करके आपको, आपसे वो छुट्टी पाना चाहेंगे। वो काम नहीं करना चाहते हैं, बिल्कुल एकदम मतलब काम चोर लोग होते हैं, समझ रहे बात को। सर्विस सेंटर पे कुछ भी काम नहीं करेंगे, अगर कुछ प्रॉब्लम होगा भी तो वो बोलेंगे इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये सब सही है। और आप हमेशा याद रखना, कभी भी सर्विस सेंटर पे जाओ ना तो बिल्कुल दब के मत रहो कि भाई हम दबेंगे ऐसा ऐसा कुछ। तो बस यही हम मुझे आपको बताना था कि अगर आप आपके पास एन एस टू हंड्रेड है और pickup problem आ रही है तो क्या-क्या आपको करना चाहिए। और बहुत सारे लोग मैसेजेस करते हैं, बहुत सबको आइडिया देता हूँ, ऐसे करो वैसे करो। बहुत लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व भी हुआ है और बहुत सारे लोग खुश हुए हैं कि उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई। अभी कल की डेट में उनको मैंने बताया था, मैं स्क्रीनशॉट जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, उन्होंने बोला कि उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तो अगर आपको पिकअप में कुछ दिक्कत आ रही है तो आप मुझसे कांटेक्ट कीजिए और उसका मैं ज़्यादा से ज़्यादा जो भी होगा दिक्कत उसका प्रॉब्लम सॉल्व कराने की कोशिश करेंगे। बस आज के लिए इतना ही। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। जय हिंद, जय भारत।